मार्केटिंग के कोर फंडा बताया, मतलब चवन्नी के ठोकर पे आप जमाना को जो है हरा सकते हैं। <laughs> तो ये जो है चवन्नी कम करना सीखिए अगर मार्केट में कंपटीशन है तो, कहने का मतलब यही है। क्या बात है, मतलब प्रोग्रेसिव सोच देखिए, कहाँ सऊदी में फंसे थे, वहां से आए, ऑटो निकाला, ऑटो के बाद फिर प्रयासरत है। जिंदगी का सफर जो होता है ऐसे ही आगे बढ़ता है, ऐसा नहीं है कि भैया एक चीज पकड़ लिया तो जिंदगी भर उसी चीज को ढो रहे हैं, रोज वही बाजा बज रहा है, सुबह उठ रहे हैं तो।
तो आप नहीं पर भी तो तीस से पैंतीस हज़ार रुपया महीने का आराम से कमा सकते हैं।
Point to be noted. Sir auto driver हैं, ऑटो चलाते हैं और पार्ट टाइम ये काम करते हैं, फुल टाइम नहीं करते हैं। दोस्तों, उद्यमिता के नए सफर में नई कहानियों के साथ 2023 में आप सभी का फिर से स्वागत है। और जो बिजनेस की नई स्टोरीज हैं उसको हम लोग गली कस्बों से खोज कर ले आते हैं और आज की स्टोरी बहुत खास है। देखिए, स्टोरी जो है वो और कुछ नहीं दे सकती है तो आपको हौसला और प्रेरणा तो ज़रूर दे सकती है। आज की कहानी है एक ऑटो ड्राइवर की, जिन्होंने पार्ट टाइम पेपर प्लेट उत्पादन का बिजनेस शुरू किया और इनको कवर करने के लिए हम पहुंचे हैं फुलवारीशरीफ़। और special thanks to Satya industries, Satya machinery, जिनकी वजह से आज एक स्टोरी को हम कवर करने जा रहे हैं। आइए मिलवाते हैं और उनसे कुछ जानकारियां लेने की कोशिश करते हैं। सर नमस्कार, biharstory की स्क्रीन पे हैं आप।
Thank you sir, आपके यूट्यूब चैनल में आए हैं, सबको धन्यवाद करते हैं और सलाम कहते हैं।
जी जी
भाग्य की बात है कि आप लोग हमारे बीच में आए हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ये हमारा भी सौभाग्य है।
हैं, हैं,
और एक thanks आप अमन जी और निशान जी को भी कह दें, जहां से आपको ये रोजगार मिला।
ये अमन जी और निशान जी के सहयोग से ये काम हम स्टार्ट किए हैं। उन्होंने बताया कि बहुत अच्छा, मुझे इस पर रिसर्च था, लेकिन उनके बात से इतना सहमत हुए कि हम डबल डाई मशीन परचेस किए हैं।
जी जी मुझे भी पता चला सर, क्योंकि बहुत सारे मैंने कवर किए हैं, लेकिन हमेशा से ये लोग सवाल उठाते हैं डबल डाई मशीन पे, जो क्रैंक वाली है, जो आपके यहाँ फिलहाल इंस्टॉल है और आपके यहाँ आप चला रहे हैं। लोग कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं नहीं लेना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं बहुत अच्छा है। तो अच्छा है कि आपने आज यहाँ पर मशीन लगा रखी है और प्रोडक्शन भी कर रहे हैं। बहरहाल वीडियो शुरू होने से पहले एक आपका फॉर्मल परिचय, आप क्या करते थे, कैसे इस बिजनेस में आए, आप ऑटो ड्राइवर भी हैं, तो थोड़ा सा आप अपने बारे में जो है हमारे दर्शकों को बताएं।
मेरा नाम हुआ मोहम्मद सुहैल, मैं फुलवारीशरीफ़ पटना का रहने वाला हूँ।
जी।
तो पहले मैं इससे पहले जो है कि पिछले लॉकडाउन में मैं सऊदी अरब में था। सऊदी अरब में रहता था, इलेक्ट्रिशियन का काम करता था जी।
अच्छा।
तो वहाँ पे भी यही एक लेबर का कितना कमाई होता है, पच्चीस से तीस हज़ार रुपये कमाई होता है, तो ये चीज़ वहाँ कमा रहे थे।
हम्म।
लेकिन एक दिमाग में हुआ कि नहीं, यहाँ पे आकर कर के काम करना चाहिए इंडिया में, इतना कमा सकते हैं अगर मेहनत करेंगे तो।
हम्म।
तो शुरुआत जो है कि हम एक ऑटो से काम स्टार्ट किया, लेकिन मुझे ऑटो में उतना समझ में नहीं आया क्योंकि ऑटो लाइन जो है एक अलग है, जो हर इंसान का जो बस की बात नहीं है जो ऑटो चला सकता है।
अच्छा। हम्म हम्म।
लेकिन फिर भी प्रयास करते करते, क्योंकि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था, लॉकडाउन था और परेशानी बहुत सारी थी, तो ये था कि ऑटो चलाते हैं तो कैश मुझे आ जाता है, तो इसलिए ऑटो हम चला रहे थे।
हम्म हम्म।
लेकिन ऑटो चलाते चलाते फिर उसके बाद मुझे इस चीज़ के बारे में बहुत पहले से ही आइडिया था, लेकिन कम था।
हम्म।
लेकिन जब ये यूट्यूब पे देखते गए, आपका चैनल भी देखा, मुझे बहुत आइडिया मिला।
अच्छा।
फिर उसके बाद अमन जी के पास में निशान जी से बात हुई तो उनके ऑफिस में गए तो उनके जी जी पटना
हम्म। जी, यहाँ पटना वाले ऑफिस में। जी बता दो कि निशान जी का जो ऑफिस है Satya Machinery का, वो बाईपास के पास है, बस स्टैंड के पास है, मीठापुर में।
जी जी जी
जी
जी। तो निशान जी के पास में हम गए, तो अमन जी से तो मुलाकात नहीं हुई, निशान जी से मुलाकात हुई। अमन जी भी हमको, उनसे भी फ़ोन पे बात हुई।
हम्म।
तो निशान जी से बात हुई तो उन्होंने बताया, कन्विंस किया, बहुत अच्छा लगा। तो मैं बोला ठीक है, बस उसी टाइम मैंने इन डिसीजन लिया और मैंने इनको एडवांस दे दिया।
डिसीजन लिया। अच्छा,
एडवांस दे दिया और देने के बाद में आ, कुछ टाइम लगा।
कितना एडवांस दिया वही बता दीजिए।
वो एडवांस तो खैर मांग तो रहे थे ज़्यादा, लेकिन मेरे पास में उतना ही था, तो मैंने उनको आठ हज़ार रुपये कुछ दिया।
अच्छा।
बाद में फिर इसको और उनको दिए।
हम्म। जी।
तो इस तरह से मशीन को लाए।
मशीन लाए।
और ये भी था कि दो चार पाँच हज़ार रुपये निशान जी का बाकी भी था मेरे ऊपर में, उसके बावजूद तो उसके बावजूद लिया है।
अच्छा, क्या पड़ा मशीन का?
तो मशी, मशीन तो साठ हज़ार में मैंने जी जी डबल डाई डबल डाई का मशीन लिया।
कितना में दिए? साठ हजार। अच्छा, चलिए बहुत बढ़िया। इसके लिए Satya Machinery को thanks कि आपने कंसीडर किया, वीडियो देख करके इन्होंने मशीन लिया और आपने कंसीडर किया।
हाँ, और
देखिए कभी-कभी हो सकता है ऐसा कि लोगों के पास कमी रहती है, तो ये बात बहुत अच्छी लगी और आपने यहाँ मशीन चालू कर लिया। तो आपने ये बता दे कि डबल डाई सिंगल डाई से क्यों नहीं शुरू किया?
सर इन्होंने जिस तरह से बताया, डबल डाई सिंगल डाई लेंगे तो सिंगल डाई में फिर उसको सिंगल एक मोटर लगाएंगे, फिर उसमें एक एच पी का मोटर खाता है तो उसमें अलग करंट, फिर डबल डाई में लेते हैं तो फिर ये डबल डाई में एक ही मोटर से दो डाई चला सकते हैं।
हम्म। अच्छा,
तो इसका ये फ़ायदा है कि मेरा बिजली का खपत कम होगा, बिजली का खपत कम होगा और एक साथ ही स्पेस भी कम लगेगा और उसी में काम स्टार्ट हो जाएगा।
चलिए तो बहुत शुक्रिया। और आज विशेष रूप से बात करेंगे सर, ये देखिए मशीन है जो कि अभी अभी आप चला भी रहे थे, ये प्रोडक्शन यहाँ पे हो रहा था। किस किस साइज में आप उत्पादन करते हैं यहाँ पे?
सर आ, मैं तो चार नंबर फुचका का जो होता है वो वो भी करता हूँ।
हम्म।
फिर उसके बाद सात नंबर आठ नंबर जो चाउमीन और बर्गर वगैरह में भी यूज होता है।
वो करते हैं।
जी जी। और फिर इसके बाद खाने के लिए जो बारह नंबर प्लेट होता है ये है।
हम्म हम्म ये वाली।
जी ये बारह नंबर प्लेट में।
हाँ। ये बहुत प्रचलित है, बहुत पॉपुलर है।
जी जी।
जी।
तो इस तरह का चला रहे हैं।
जी।
और मतलब प्रोडक्शन तो इतना हो रहा है कि मतलब माल चला जा रहा है, थोड़ा अपना माल बना करके थोड़ा बहुत स्टॉक कर रहे हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
बहुत ज़्यादा तो स्टॉक नहीं होता है, लेकिन थोड़ा बहुत स्टॉक होता है कि मेरा दूसरा भी
कितना माल बनेगा सर एक दिन में? आप कितना बनाते हैं उसको किलो के हिसाब से समझाएं।
आ, ये अगर दिन भर में अगर एक एक रोल भी दिन भर में अगर काटते हैं तो बहुत ज़्यादा नहीं आप बोलेंगे, बहुत ज़्यादा तो एक एक रोल भी अगर दिन भर में काटते हैं, 25 से 30 केजी का 35 केजी का एक रोल होता है, तो वो अगर दिन भर में एक रोल काट लेते हैं, छोटा जो फुचका वाला होता है अगर 25 केजी का भी है तो बहुत हो जाता है, वो 25 केजी का भी कटने में टाइम लगता है।
हम्म हम्म। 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 अच्छा।
और अगर वही अगर 35 किलो 50 किलो का अगर रोल होता है तो वो आपको उससे कम टाइम में, आधा टाइम में आपका वो कट जाएगा।
जी।
तो मान के चलते हैं कि दिन भर में अगर 70 से 80 केजी भी आप काट कर करके पैकिंग कर कर करके अगर एवरी डे अगर माल चला जाता है मार्केट में, सेल हो जाता है, तो आप नहीं पर भी तो 30 से पैंतीस हज़ार रुपया महीने का आराम से कमा सकते हैं।
Point to be noted. Sir auto driver हैं, ऑटो चलाते हैं और पार्ट टाइम ये काम करते हैं, फुल टाइम नहीं करते हैं। और पार्ट टाइम में अगर काम करके तीस हज़ार का जो है यहाँ पे इनकम जनरेट कर सकते हैं। और अ, अगर आपके घर में हैंड्स हो, अ, क्योंकि हो सकता है ये अकेले हैं, लेकिन इस मशीन पे अ, सर कितने लोगों की जरूरत पड़ती है?
इस मशीन पे अगर रेगुलर अगर मशीन को चलाना है तो ये दो लोग चाहिए चाहिए।
दो लोग। तो दो लोग अगर आएंगे तो प्रोडक्शन और बढ़ेगा।
यही तो मैं बोल रहा हूँ कि अगर मतलब इसको चलाना है और इस पर कमाई लेना है तो दो लोग को ही ज़रूरत है, अगर नहीं तो फिर इसको एक लोग भी चला कर कर करके उतना प्रोडक्शन कर करके अपना काउंटिंग करके सेल कर सकते हैं।
जी। सेल कर सकते हैं। वाह।
जी।
आप ये बताएं सर कि डबल डाई और सिंगल डाई मशीन में आप किसको बेहतर मानते हैं, कैसे जस्टिफाइड करेंगे?
जिसकी एक्सपीरियंस है, क्योंकि मैं इलेक्ट्रीशियन भी हूँ तो मुझे इस चीज़ का बारे में थोड़ा आइडिया भी है, मशीन को कैसे किया जाएगा, पैनल बोर्ड को अगर कुछ ऐसा हीटर वगैरह प्रॉब्लम हो जाता है तो, क्योंकि हीटर को भी हम रिपेयरिंग कर कर करके चला लेते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
तो जिसको आइडिया है वो इंसान डबल डाई ले सकता है, अगर जिसको आइडिया नहीं है तो सिंगल डाई ले, वो ज़्यादा बेहतर है।
हम्म हम्म। ज़्यादा बेहतर।
इसलिए कि सिंगल डाई में आपको टेंशन कम होगा, चिप कि डबल वो डाई एक तरफ का चिपक रहा है तो एक तरफ का कुछ हो रहा है, तो ये चीज़ की परेशानी थोड़ा सा रहता है। अगर उस चीज़ को आप समझ जाते हैं तो आपका सिर्फ 10 से 15 दिन का आपको टेंशन लगेगा, 10 से 15 दिन भी नहीं लगेगा, लेकिन एक मिनिमम 10 से 15 दिन में आप इतना ट्रेंड हो जाएंगे कि आप बोलेंगे कि ये तो कुछ भी नहीं है, ये मशीन कुछ भी नहीं है, मैं इसको आराम से चला सकता हूँ।
कुछ भी नहीं है। अच्छा, यानी कि डबल डाई कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास हैंड्स हैं, दो हैंड्स हैं कम से कम तो कराइए, मतलब दो लोग, और लेकिन अकेले हैं तो सिंगल डाई इज बेस्ट, है ना?
यस सर, ये single die, single die is best.
ये ये है। अच्छा, थोड़ी सी प्रॉफिट पे भी बात कर लें कि आप तो कारोबार को कर रहे हैं, आपका माल तो सेल होता है, सेल कितनी दूर में करते हैं?
सर सेल तो अभी फ़िलहाल हम लोकल में ही कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत है कि जो पटना जंक्शन पे भी ले जाते हैं माल, वहाँ भी माल देते हैं।
जी,
लेकिन हाँ जी, हम अपने गाड़ी पे, अभी ड्राइवर चला रहा है मेरा गाड़ी, तो हम ड्राइवर को दे देते हैं, पीछे में वो रख देता है, रख कर करके वो पहुंचा देता है माल।
आप तो अपने ही गाड़ी से ढो देते होंगे। 25 से 30 केजी की एक जो रोल आती है सर, अगर वो रोल काट लें और काटने के बाद सब चीज़ हम जोड़ लेते हैं, उसमें आपकी इलेक्ट्रिसिटी बिल हो गई, मेंटेनेंस हो गई, पन्नी का खर्चा हो गया, पैकेजिंग का खर्चा हो गया, लेबर कॉस्ट हो गया, जितनी भी तमाम तरह के एक्सपेंसेस हैं, अगर वो हम काउंट कर लें तो आपके हिसाब से क्या अभी बचत हो रहा है?
जी जी सर, एक जब एक तरह का मतलब रोल अगर काट लेते हैं तो उस सब अगर खर्चा काट भी लेते हैं ना तो 700-800 रुपये एक रोल पे बेनिफिट होता है।
कमा लेते हैं।
जी, 700 से 800 रुपये का बेनिफिट होता है। तो अगर एक रोल हम काटते हैं और काट कर करके पैक कर देते हैं, हम हाफ डे ऑटो चला रहे हैं, हाफ डे में आकर कर करके घर पे आठ सौ रुपये का काम कर लेते हैं घर बैठ कर कर करके फैमिली के साथ में, तो क्या बुरा है।
हम्म जी, वाह वाह, क्या बात है। मतलब प्रोग्रेसिव सोच देखिए, कहाँ सऊदी में फंसे थे, वहां से आए, ऑटो निकाला, ऑटो के बाद फिर प्रयासरत है। जिंदगी का सफर जो होता है ऐसे ही आगे बढ़ता है, ऐसा नहीं है कि भैया एक चीज पकड़ लिया तो जिंदगी भर उसी चीज को ढो रहे हैं, रोज वही बाजा बज रहा है, सुबह उठ रहे हैं, तो, तो लाइफ में तरक्की जरूरी। आप युवाओं को क्या मैसेज देंगे?
सर हम तो युवाओं को यही कहेंगे कि संघर्ष करेंगे तो कामयाब होंगे, और जो भी कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि जो आप कर रहे हैं वही बेस्ट है और जो हम कर रहे हैं वही बेस्ट है। जो आपको अच्छा लगता है, जो आपको लगता है कि हम इसमें कामयाब हो सकते हैं, तो आप उसको संघर्ष कीजिए, दिन रात कीजिए, और करने के बाद में आप कामयाब होंगे। कामयाबी ऐसा नहीं है कि कामयाबी नहीं मिलना है, कामयाबी एकदम मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। और कोई भी इंसान जो मेहनत किया है वो कामयाबी हुआ है, और जो कामयाब नहीं हुआ है वो बेकार इंसान है।
बिल्कुल बिल्कुल, बेकार इंसान, सही बात है।
आ, बहुत अच्छा मैसेज दिया। एक चीज सर प्रश्न और पूछते हैं, थोड़ी सी हीटर पे बात कर ले। कभी कभी लोगों को ये समस्याएं आती हैं हीटर के बारे में, हीटर की सेटिंग क्या होनी चाहिए, कौन सा हीटर लगाना चाहिए?
हीटर में देखिए सर ऐसा है कि 12 इंच का जो थाली बनाते हैं तो उसमें चाहिए कि स्टोन हीटर लगाएंगे, वो शुरू से ही लगाइए, ऐसा नहीं है कि जब बाद में लगाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म। जी। हम्म। स्टोन हीटर ज़्यादा अच्छा है।
जी, स्टोन हीटर ज़्यादा बेस्ट है। स्टोन हीटर है, दिख, हम दिखाएंगे आपको स्टोन हीटर।
जी। तो देख लीजिए, स्टोन हीटर और एक दो यहाँ दीवार पे टंगी हुई है और नॉर्मल हीटर है।
ये देखिए, ये है स्टोन हीटर है।
ये देखिए, हाँ, इस तरह की होती है।
ये स्टोन हीटर होता है, ये थोड़ा कॉस्टली होता है लेकिन ये वेस्ट होता है। इसको अगर लगाते हैं तो आपका जो है प्लेट जो है फैलेगा नहीं।
हम्म। हम्म।
इसको लगाने से आपका प्लेट में कड़कपन आएगा और वेस्ट क्वालिटी बनेगा।
हम्म।
जब वेस्ट क्वालिटी बनेगा तो फिर आप मार्केटिंग अच्छा कर सकते हैं।
अच्छा कर सकते हैं। तो थोड़े से पैसे खर्च करें, पैसा बचाने के चक्कर में आप पैसा कमा नहीं सकते हैं, यही थ्योरी है। मैं तो यही देखता हूँ, हमेशा सस्ती चीज़ों को खरीदना, हमेशा कम दाम वाली चीज़ों को खरीदना। तो ये जो है प्रॉब्लम को थोड़ा सा समझना पड़ेगा आपको। आ, अच्छा करना चाहते हैं, ज़िंदगी में कुछ बेहतर बनना चाहते हैं तो थोड़ी सी आप क्वालिटी पे भी समझौता कीजिए। और देखिए ये इस कमरे की साइज़ कितनी होगी सर?
कमरे की साइज <clears throat> सर आठ बाई दस की होगी ये कम।
आठ बाई दस, मतलब एट इंटू टेन, अस्सी स्क्वायर फीट के कमरे से एक इंटरप्रेन्योरशिप की शुरुआत है। और यहाँ से एक जस्ट शुरुआत डाली है इन्होंने, न्यू डाली है। कितने महीने पहले?
ये सर मिनिमम एक से डेढ़ महीना हो रहा है।
मात्र डेढ़ महीना।
जी जी जी, डेढ़ महीना।
अभी तक जो डेढ़ महीना वक्त बीता है उस हिसाब में आपको इस बिजनेस का सिनेरियो क्या नजर आ रहा है?
सर ए, मुझे पंद्रह दिन पहले जो है कि मुझे कुछ खास नहीं लग रहा था, लेकिन जैसे जैसे प्रोग्रेस बढ़ रहा है तो मुझे काम करने में भी मज़ा आ रहा है और अच्छा लग रहा है काम करने में।
अच्छा। हम्म। जी।
अब ये है कि इसके अंदर में जितना हम मेहनत करते हैं उतना ही ज़्यादा बेनिफिट है।
जी।
तो फ़िलहाल हम उतना टाइम भी नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि मेरे पास दो दो काम है, लेकिन क्या है उसको थोड़ा सा अभी हम वो थोड़ा ढीला कर दिए हैं, ऑटो हम दे दिए हैं ड्राइवर को।
अच्छा अच्छा। अब इसमें रम रहे धीरे धीरे।
तो हाँ, धीरे धीरे इसमें जो है कि हम जम कर कर करके करते हैं। और साथ में होता है कि मे, मेरी फैमिली भी है जो उसको काम करने के बाद में टाइम मिलता है तो वो वो भी पैकिंग वगैरह कर देती है।
अच्छा, कितने लोगों की फैमिली है?
फैमिली सर ए, मेरे एक वाइफ है, दो बच्चे हैं। तो <clears throat> बाकी तो मेरे मम्मी पापा हैं, लेकिन वो यहाँ रहते नहीं हैं, गांव पे ज़्यादातर का रहते हैं।
अच्छा अच्छा। और परिवार का खर्च अब इससे अच्छा चल जा रहा है ना सर?
ठीक है। जी जी जी, परिवार का खर्च तो एकदम सही है सर, कोई दिक्कत नहीं है।
लोग खुश है ना घर में?
बस ये है कि अभी इसमें और जो है मेहनत करने की ज़रूरत है और मेहनत करेंगे तो इसमें और ज़्यादा बेनिफिट आएगा।
अब जी। जी। मार्केटिंग की टिप्स जो है आप जो सेल करते हैं, थोड़ा सा उस पर प्रकाश डालें कि रॉ मटेरियल आप ले लेते हैं, अब उसमें कोई कमी दिक्कत नहीं ना हुई?
नहीं सर, रॉ मटेरियल के लिए भी हमको निशान जी ने हमको आइडिया दिया था कि आप यहाँ से लीजिए, तो वहाँ से आपका सही रहेगा रॉ मटेरियल।
अच्छा। अच्छा। जी।
एक है हमारे दोस्त मित्र हैं हेमंत जी, हेमंत जी ने भी हमको आइडिया दिया था, ठीक है।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। जी जी।
हेमंत जी भी हमको बताए थे कि आप वहाँ से लेंगे, तो जहाँ से निशान जी बोले वहीं से हेमंत जी भी बताए थे।
जी जी। तो मार्केटिंग पे थोड़ा सा बता दें सर।
तो तो मार्केटिंग में ये है कि आपका अगर क्वालिटी अच्छा है तो आप ले कर करके मार्केट में जाइए और वहाँ पे रेट ख़राब करने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
आपका जो रेट बन रहा है वो इस उस रेट को आप ले कर करके जाइए। आपको एक नहीं दूसरी जगह, दूसरी जगह नहीं तो तीसरी जगह आपको रेट मिलेगा।
मिलेगा।
लेकिन ये चीज़ है कि सोचिएगा कि जहाँ पे अगले का बारह रुपये में जा रहा है, हम भी जा कर करके थोड़ा कर देंगे तो साढ़े ग्यारह कर देंगे तो आपका बेनिफिट ख़त्म हो जाएगा। तो इस पे हाँ, अगर ये है कि आप शुरू में कर रहे हैं, कोई दुकान नहीं मिला, कुछ ऐसा होलसेलर नहीं मिला हमको, तो थोड़ा सा चमन्नी कम कीजिए।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म।
चमन्नी कम कर कर करके आप उनको माल दीजिए कि आपका रनिंग होता रहे और दूसरे पे फोकस कीजिए।
वाह।
हाँ, दूसरे पे फोकस कीजिएगा। जब आपका दूसरा अगर उसी रेट पे मिल गया तो माल पहले उसको दीजिए, फिर इनको कम कीजिए। और जब इस तरह से आपका माल जब रन होने लगेगा तो बताइए कि भाई रेट उधर से बढ़ गया है पेपर का, मैं क्या कर सकता हूँ, आपको ये रेट पे हम दे सकते हैं।
वाह।
अगर उस रेट पे फिर ओके करता है तो आप उसको माल दीजिए, क्या दिक्कत है।
मतलब मार्केटिंग का कोर फंडा बताया, मतलब चवन्नी के ठोकर पे आप जमाना को जो है हरा सकते हैं। <laughs> तो ये जो है चवन्नी कम करना सीखिए अगर मार्केट में कंपटीशन है तो, कहने का मतलब यही है।
जी जी।
और 90% लोग सर, जैसे कि आपने बोला कि 15 दिन बड़ा हताश निराश रहा, चलाने में भी दिक्कतें आती हैं। मैं देख रहा था कि आप सेटिंग वेटिंग भी कुछ कुछ करते हैं स्टार्ट करने से पहले, तो ये सेटिंग वेटिंग के चलते भी मुश्किल आती है। लोग एक एक पर एक बोल देते हैं कि मशीन खराब मिल गया।
नहीं सर, देखिए सबसे बड़ी बात है ना कि इसको नॉलेज, अगर नॉलेज है तो फिर इसको सेटिंग में कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है, ठीक है।
जी।
एक बार आप थोड़ा सा जब स्टार्ट करेंगे तो उस टाइम में थोड़ा सा पहला रोल जब लगाते हैं तो उस टाइम में सेटिंग के लिए प्रॉब्लम होता है। जब फिर एक बार रोल सेट हो गया तो फिर इसको ऑटोमेटिक वो रोल कट के निकलता रहता है, तो उसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं।
जी। ये तो चलती रहती है, चलती रहती है।
जी जी।
एक बार वो शुरुआत में दिक्कत आएगी, लेकिन फिर उसके बाद कभी दिक्कत नहीं आने वाली है।
बस हाँ, उसके बाद एक बार आप सेट कर दिए फिर इसको चलता रहेगा, मशीन में कोई परेशानी नहीं, कोई दिक्कत नहीं।
ना मशीन खराब है, ना मशीन देने वाले खराब होते हैं, खराब होती है आपकी सोच। जहां पर आप ये सोचते हैं, थक जाते हैं, चार दिन चलाया नहीं कुछ हुआ, चार दुकान गए बात नहीं बनी, तो आप वहां पर हार के वापस घर आ जाते हैं। लेकिन उस दौर को अगर आपने पार कर लिया है और सारी चीज़ों को उसमें समझने का मौका भी तो मिलता है सर, तो इस दौर को तो मनाइए कि वो आए, मशीन आएगा, प्रॉब्लम आएगा तो ज़्यादा समझ में आएगा।
जी जी जी।
और पेपर प्लेट आज ट्रेंडिंग बिजनेस में बार बार कहता हूँ कि इसकी डिमांड बहुत है, क्योंकि अभी फिलहाल 2023 में तो बम्पर डिमांड रहने वाली है, क्योंकि पिछला साल से थर्मोकॉल ही चला आ रहा था।
बेश जी जी सर, ये बहुत अच्छा डिमांड है Paper Plate का।
जी।
तो अब हर जगह पे Paper Plate की डिमांड होने वाली है और अच्छा डिमांड भी हो रहा है। ऐसा नहीं है कि नहीं, लोग यूज भी कर रहे हैं, जान रहे हैं कि वो थर्माकोल का जो प्लेट था और कटोरी थे वो आदमी को कहीं ना कहीं नुकसान दे रहा था, लेकिन अभी जो है कि ये ज़्यादा से ज़्यादा ये चलने वाला बिजनेस है और उसको भी सरकार ने बैन कर दिया है थर्माकोल को।
जी। जी, सही बात है, बहुत बढ़िया। तो चलिए दोस्तों, बाकी डिटेल्स जो है वो आप Satya Machinery से कॉल करके पूछ सकते हैं। और डबल डाई तो इनके पास है, लेकिन सर ने जैसे बताया ये मशीन भी खराब नहीं है, अच्छी है, लेकिन इसके लिए थोड़ा सा नॉलेज चाहिए। और
थोड़ा सा देखिए, इसमें कोई बहुत परेशानी नहीं है, कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा आपको दो तीन दिन परेशानी लगेगा, लेकिन एक बार सेट हो गया आ, और निशान जी जो है, ऐसा नहीं है कि निशान जी आपको मशीन दे दिया और आपको भूल गए, ऐसा नहीं है।
जी।
आपको जो है कि मिस्त्री मिस्त्री भेज कर कर करके जी किसी तरह का परेशानी हुआ तो वो भेज कर कर करके मिस्त्री आपका प्रॉब्लम सॉल्व कराते हैं, ठीक है।
हेल्प करते हैं
और आपका फर्स्ट टाइम में तो मिस्त्री जाएगा ही और जा कर करके आपका जो भी प्रॉब्लम है वो आपको सॉल्व करेगा और जो भी परेशानी है सॉल्व करता है। और सॉल्व होने के बाद में फिर आप उसको एक बार समझ गए तो चलाते रहिए हैं।
तो सही बात है, सही बात
लेकिन ये चीज़ है कि आपको समझना होगा, ये चीज़ आप एक बार समझा दिया फिर बार बार फिर आप उस चीज़ को कीजिएगा तो कोई भी इंसान परेशान नहीं होगा।
जी, हाँ सही बात है, उन्हें भी फुर्सत नहीं है भाई।
हाँ,
<laughs> चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों इस तरह की जो है उद्यमिता की कहानी हमेशा लेकर आके आते हैं।
एक चीज़ और बोलेंगे सर।
जी हाँ, बताइए बताइए। जी
सर निशान जी और अमन जी को thank you बोलेंगे क्योंकि उनके वजह से जो है कि हम ये काम को स्टार्ट कर सके हैं और बहुत अच्छा उनका व्यवहार रहा।
जी।
अमन जी से भी बात हुई थी, उनसे तो खैर मुलाकात नहीं हुई, लेकिन दिल्ली में रहते हैं, उनसे इसी तरह से बात हुई है, लेकिन निशान जी से तो हमेशा मिलते रहते हैं।
वो दिल्ली में रहते हैं शायद, बिहार में काम यहाँ पे निशान जी देखते हैं।
हाँ जी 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 जी।
चलिए सर, बहुत बहुत शुक्रिया।
Okay, thank you.
तो चलिए फिर हम मिलेंगे किसी नई जगह पर, किसी नई मशीन का इसी तरह से जानकारी आपको देंगे। जो हमारे मित्र हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और पेपर प्लेट बिजनेस बहुत ट्रेंडिंग है, सोच समझ के फैसला कीजिए, निर्णय कीजिए। मिलते हैं बहुत जल्द। जय हिंद, जय भारत।